नमस्कार, आप देख रहे हैं open study area YouTube channel. यदि आप बिहार BPSC TRE examination या बिहार बीपीएससी के किसी भी एग्जाम में बैठे होंगे तो वहाँ पर आपने एक चीज़ अवश्य देखा होगा कि हर बार जनजातीय जो विद्रोह होती है, चाहे वो मुंडा विद्रोह हो, संथाल हो या फिर कोल विद्रोह हो, कोई भी विद्रोह हो, उससे संबंधित क्वेश्चंस एक से दो आपको ज़रूर देखने के लिए मिलते हैं। इस बिंदु को ध्यान में रखते हुए पिछले 20 और 25 सालों में जो भी क्वेश्चंस रिपीटेड किए गए हैं, टॉप 20 वे क्वेश्चंस हैं, उन सभी को हम आज के इस सेशन में आपके लिए उपलब्ध कराएंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं अपने इस सेशन का, और इसमें टॉप 20 जनजातीय विद्रोह बिहार स्पेशल GK से हम देखने जा रहे हैं। इससे पहले कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और यदि हमारे चैनल को आप देखते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो आइए शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न आपके सामने है, संथाल विद्रोह का नेता निम्नलिखित में से कौन था? तो संथाल विद्रोह का नेता ये BPSC TRE 2.0 में भी पूछा गया था, 6 टू 8 वाले साइंस वाले क्वेश्चंस में ये था प्रश्न। तो संथाल विद्रोह का नेता निम्नलिखित में से कौन था? तो सिद्धू भी थे, कान्हू भी थे, भैरव भी थे, ये तीनों के तीनों थे। इस प्रकार से सही आंसर इसका हो जाएगा उपर्युक्त में से एक से अधिक सही आंसर है। सही है। तो संथाल विद्रोह का नेता निम्नलिखित में से मुख्य नेता के रूप में उनके सबसे बड़े भाई, जो कि हम लोग सभी जानते हैं कौन थे, वे हैं आपके सिद्धू जी। आगे बढ़ते चलते हैं अपने अगले नंबर क्वेश्चन की तरफ। तो अगला नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पर है। प्रश्न आगे देखते चलते हैं। पहला नंबर, दूसरा नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये उपलब्ध करा देते हैं। दूसरा नंबर क्वेश्चन है कि संथाल विद्रोह का फैलाव कहाँ से कहाँ तक था। अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा संथाल विद्रोह से संबंधित कि संथाल जो विद्रोह था, जो सिद्धू और कान्हू के नेतृत्व में हो रहा था, वह कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ था। तो याद रखिएगा, संथाल विद्रोह कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ था, ये प्रश्न आपके एग्जाम्स में पूछ दिया जाएगा। तो वर्धमान से लेकर के भाग-, भागलपुर तक ये विद्रोह फैला हुआ था। ठीक है, आगे बढ़ते चलते हैं। बिहार का एक महत्वपूर्ण जनजातीय विद्रोह के रूप में यह विद्रोह जाना जाता है। आगे प्रश्न है कि कंपनी सरकार ने कब संथाल विद्रोह के क्षेत्र में मार्शल लॉ लगा दी थी? तो कंपनी सरकार ने कब संथाल विद्रोह के क्षेत्र में जो है मार्शल लॉ की घोषणा कर दिया था, या यूं कहें कि मार्शल लॉ को उसने लगा दिया था। तीसरे का सही आंसर हो जाएगा 10 नवंबर 1855 ईस्वी में कंपनी सरकार ने जो है संथाल विद्रोह के ऊपर जो है उसके क्षेत्रों में मार्शल लॉ लागू कर दिया था। आगे बढ़ते चलते हैं, अगला नंबर क्वेश्चन है। चौथा नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पर है और चौथे नंबर प्रश्न को ध्यान से देखिए, थोड़ा सा इसको छोटा करने की जरूरत पड़ गई है। तो देख लीजिएगा, चौथा नंबर प्रश्न है। प्रश्न कहता है कि किस विद्रोह के बाद भागलपुर प्रमंडल के अंतर्गत संथाल परगना जिले का गठन किया गया था? तो वह कौन सा विद्रोह है जिसके बाद भागलपुर प्रमंडल के अंतर्गत जो है संथाल परगना जिले का गठन किया गया था? वह विद्रोह एक बार फिर से संथाल विद्रोह के नाम से जाना जाएगा।
पांचवा नंबर क्वेश्चन है, प्रश्न कहता है कि 1855 ईस्वी में संथालों ने किस अंग्रेज कमांडर को हराया था? तो 1855 की वो समय था जब अंग्रेज संथालों ने जो है अंग्रेजों के कमांडर को हरा दिया था। वह कमांडर निम्नलिखित में से कौन था जिसको 1855 ईस्वी में संथालों ने अपने अंग्रेज मतलब लड़ाई के दौरान उसको हरा दिया था? पांचवें का सही आंसर हो जाएगा मेजर बारो, इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिएगा एक से बढ़कर एक क्वेश्चन बीपीएससी का पसंदीदा जो क्वेश्चन है जनजातीय विद्रोह से, उन सभी को हमने समेटने का अपनी तरफ से पूरी प्रयास किया है। उस क्षेत्र की पहचान कीजिए जहां संथालों ने 1855-56 में अपनी सरकार की घोषणा की थी। एक आवश्यक सूचना कि प्रतिदिन जो है हम अपने YouTube channel open study area पर 8 बजे जो है हिंदी और इंग्लिश का क्वालिफाइंग पेपर जो होता है बीपीएससी टीआरई के लिए वो हम लेकर के आते हैं। तो आप ज़रूर हमारे साथ प्रत्येक दिन 8 बजे जुड़ने की कोशिश कीजिए भारी संख्या में, और वहाँ पर आकर आजमाइए कि आपकी परिस्थिति क्या रह रही है। हिंदी और अंग्रेजी भी एक मस्ट इंपॉर्टेंट कंटेंट होगा आपके लिए। उस क्षेत्र की पहचान कीजिए जहां संथालों ने 1855-56 में अपनी सरकार की घोषणा किया था। छठे का सही आंसर हो जाएगा भागलपुर राजमहल। याद रखेंगे, उस क्षेत्र की पहचान कीजिए जहां संथालों ने 1855-56 में अपनी सरकार की घोषणा की थी। तो 1855-56 में अपनी सरकार जहां पर संथालों ने नेतृत्व में बनाया था उसको भागलपुर राजमहल क्षेत्र के नाम से जानेंगे। सातवां नंबर प्रश्न आपके सामने है। प्रश्न कहता है कि संथाल विद्रोह का समय काल क्या है? तो संथाल विद्रोह का समय काल निम्नलिखित में से वह कौन सा है जिसको संथाल विद्रोह काल के काल के नाम से जानेंगे? तो अभी तुरंत आपने इसके पहले ऊपर जो क्वेश्चंस देखा होगा उसमें आपको आंसर दिखाई दिया होगा। अगर आपने थोड़ा सा भी सटीकता बढ़ता होगा तो इसके आंसर कर लेंगे। देखिएगा 1855 से 56 यहाँ पर होना चाहिए, जो कि ऑप्शंस में नहीं दिया गया है। तो संथाल विद्रोह का समय काल जो था 1855-56 होता है, इनमें से कोई नहीं, उपर्युक्त में से कोई सही नहीं, इसका सही आंसर हो जाएगा। आइए बढ़ते चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि उलगुलान विद्रोह किससे जुड़ा हुआ है? आप समझेंगे उलगुलान विद्रोह को ही हम लोग मुंडा विद्रोह के नाम से जानते हैं। तो इस प्रकार आप समझ सकते हैं कि बिरसा मुंडा जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं कि ये बातें आपको समझ में आ गई होंगी। तो प्रश्न आपके सामने था कि उलगुलान विद्रोह किससे जुड़ा हुआ था? बिरसा मुंडा से यह जुड़ा हुआ यह आंदोलन था। आगे बढ़ते चलते हैं अपने अगले नंबर क्वेश्चन की तरफ। अगला नंबर क्वेश्चन है कि प्रश्न कहता है कि बिरसा मुंडा के गुरु निम्नलिखित में से कौन थे? बिरसा मुंडा के गुरु कौन थे? आनंद पांडे, जात्रा भगत, स्वामी सहजानंद। उपर्युक्त में से एक अधिक सही आंसर है या उपर्युक्त में से कोई सही आंसर नहीं है। आनंद पांडे इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला नंबर क्वेश्चन होगा, दसवां नंबर प्रश्न इंपॉर्टेंट होगा कि मुंडा विद्रोह कब शुरू हुआ था? तो मुंडा विद्रोह कब शुरू हो गया था ये बीपीएससी के द्वारा पूछा गया है। बीपीएससी शायद 40 या 45 में भी क्वेश्चन पूछा गया है ये। फिर हाल फिलहाल में भी क्वेश्चन पूछा गया था मुंडा विद्रोह कब शुरू हुआ था? तो मुंडा विद्रोह शुरू होने का जो समय है वह अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में। आगे बढ़ते चलते हैं।
ग्यारह नंबर प्रश्न आपके सामने है कि बिरसा मुंडा का कार्यक्षेत्र निम्नलिखित में से कौन था? तो बिरसा मुंडा का कार्यक्षेत्र निम्नलिखित में से जो था उसको हम रांची के नाम से जानेंगे। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, बारहवां नंबर प्रश्न आपके सामने है, किस जनजातीय नेता को उसके अनुयायियों से उसे भगवान, धरती आबा या विश्व पिता का अवतार या यूँ कहें कि नया पैगंबर भी मानते थे? तो बिरसा मुंडा जो है वो जनजातीय नेता कौन था जिसके अनुयायी जो थे, जिसको चाहने वाले थे, उसको भगवान भी मारते मानते थे, उसको धरती आबा भी कहते थे, उसे विश्व पिता का अवतार भी कहते थे या अपना नया पैगंबर भी उनको समझा करते थे। तो सही आंसर हो जाएगा बिरसा मुंडा। हाल ही फिलहाल में एक से दो दिन के अंदर आपको हमारे इस चैनल पर एक हज़ार भूगोल के क्वेश्चंस रखे जाएंगे, क्योंकि मैंने देखा है BPSC TRE examinations में भूगोल भी, ज्योग्राफी भी अपनी एक अहम भूमिका निभाती है। चार से पाँच क्वेश्चन, तीन से चार क्वेश्चन ऐसे आपको मिलेंगे जो भूगोल की रहती है और आपके दिमाग को एकदम बिल्कुल जो माठा बना करके रख देता है, वो बिल्कुल घोर लिटी घोर जो करते हैं ना उस तरीके से करके रख देता है। इसी को क्लियर करने के लिए हम एक हज़ार प्रश्नों का एक महामैराथन लेकर के चलने वाले हैं, जिसमें आप उसमें जरूर पार्टिसिपेट कीजिएगा। बिरसा मुंडा को 24 अगस्त अठारह सौ पंचानवे को चलकद से किसने गिरफ्तार किया था? सबसे पहली बात है कि बिरसा मुंडा को 24 अगस्त अठारह सौ पंचानवे को गिरफ्तार किया गया था और वह भी चलकद से गिरफ्तार किया था। गिरफ्तार करने वाला व्यक्ति निम्नलिखित में से कौन था? सही आंसर हो जाएगा जो गिरफ्तार करने वाले व्यक्ति थे जो आपके ऑप्शंस में दिखाई दे रहे हैं वे हैं ऑप्शन नंबर सी, यानी कि श्री मेयर्स के द्वारा बिरसा मुंडा को चौबीस अगस्त अठारह सौ पंचानवे को चलकद से गिरफ्तार किया गया था। अगला क्वेश्चन चौदह नंबर प्रश्न आपके सामने है कि बिरसा मुंडा को सोते हुए कब पकड़ा गया था? याद रखिएगा बिरसा मुंडा धोखे से पकड़े गए थे और वो सोते हुए उनको पकड़ लिया गया था। तो सोते हुए बिरसा मुंडा को कब पकड़ लिया गया था, ये आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है। चौदह का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, तीन फरवरी उन्नीस सौ ईस्वी का वह दिन था जब बिरसा मुंडा को सोते हुए पकड़ लिया गया था। आगे बढ़ते चलते हैं, पंद्रह नंबर क्वेश्चन आपके सामने है कि बिरसा मुंडा का निम्नलिखित में से क्या लक्ष्य है? बिरसा मुंडा का निम्नलिखित में से लक्ष्य कौन सा था? आंतरिक शुद्धि करना ये लक्ष्य था, विदेशी राज की समाप्ति करना ये भी लक्ष्य था, ब्रिटिश समर्थक जमींदारों से मुक्ति करना ये भी उनका जो है लक्ष्य था। तो यानी उपर्युक्त में से एक से अधिक आंसर इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपने देखा है सही आंसर इसका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट है कि बिरसा मुंडा का निम्नलिखित में से क्या लक्ष्य था। तो देख चुके हैं, आगे बढ़ते चलते हैं अगले नंबर क्वेश्चन की तरफ। प्रश्न आपके सामने है कि अठारह सौ छियासठ से सड़सठ के नील के नील खेतिहर के बिहार में हुए विद्रोह के क्षेत्र की पहचान कीजिए। तो अठारह सौ छियासठ से सड़सठ ईस्वी में जो नील खेतिहर जो हुए वे बिहार में हुए विद्रोह के क्षेत्र की पहचान कीजिए। क्या यह मुजफ्फरपुर में हुआ था, क्या यह मधुबनी गया में हुआ, या फिर यह दरभंगा में हुआ? तो मुझे लगता है कि नील से संबंधित खेती जो है यहाँ से उप नहीं है। सही आंसर उपर्युक्त में से इसका कोई नहीं हो जाएगा, क्योंकि इसका राइट आंसर चंपारण हो जाएगा। तो इस प्रकार से हम देख सकते हैं कि उपर्युक्त में से कोई नहीं इसका राइट आंसर हो जाएगा।
सत्रह नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पर है और बहुत ही खूबसूरत प्रश्न है। 1936 में बिहार में जमींदार के सत्वाधिकार नीति के विरुद्ध जो आंदोलन चलाया गया वह निम्न में से कौन सा है? तो उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में बिहार में जमींदार के सत्वाधिकार नीति के विरुद्ध में जो भी आंदोलन चलाया गया उसको निम्नलिखित में से हम लोग किस नाम से जानेंगे? उसको हम लोग बख्श आंदोलन के नाम से जानते हैं। ऑप्शन नंबर इसका कितना हो जाएगा? ऑप्शन नंबर इसका सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते चलते हैं। अठारह नंबर प्रश्न आपके सामने है कि बिहार का कौन सा क्षेत्र 1770 से इकहत्तर में सन्यासी विद्रोह का केंद्र था? बिहार का वह कौन सा क्षेत्र था जिसको 1770 से लेकर 1771 में सन्यासी विद्रोह का केंद्र माना गया है? तो याद रखिएगा इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन नंबर बी, यानी कि पूर्णिया को जो है ये क्या माना जाता है, एक सन्यासी विद्रोह का क्षेत्र माना गया है। आइए बढ़ते चलते हैं अपने उन्नीसवें नंबर क्वेश्चन की तरफ। बिहार में नोनिया विद्रोह जो कि 1778 से 1800 के मध्य हुई थी, इस दौरान निम्न में से कौन सा जिला प्रभावित था? तो बिहार में हुए नोनिया विद्रोह का काल जो है 1778 से 1800 के मध्य माना जाएगा। इस दौरान जो भी निम्न में से जिला प्रभावित था वो कौन से कौन से जिले थे? सारण प्रभावित था, बिल्कुल सही है, वैशाली भी और पूर्णिया, ये तीनों के तीनों जिले जो होंगे ये बिल्कुल प्रभावित थे। इस प्रकार आपका आंसर हो जाएगा उपर्युक्त में से एक से अधिक इसका राइट आंसर हो जाएगा। उन्नीस का सही आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़ते चलते अंतिम नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर यह रहेगा। बिहार का पहला सुसंगठित और व्यापक जनजातीय विद्रोह निम्नलिखित में से कौन सा था? तो बिहार का वो पहला सुसंगठित और व्यापक रूप से जनजातीय विद्रोह निम्नलिखित में से कौन जाना जाएगा? संथाल, कोल, मुंडा विद्रोह, उपर्युक्त में से एक से अधिक सही है। सही आंसर है कि कोल विद्रोह को हम लोग जो है बिहार का सबसे पहला सुसंगठित और व्यापक जनजातीय विद्रोह के नाम से जानेंगे। ऑप्शन नंबर कितना? ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, कोल विद्रोह इसका सही आंसर है। तो उम्मीद करते हैं कि आज के सेशन आपके लिए इंपॉर्टेंट हुआ होगा। मिलेंगे शाम के समय और अगले वीडियो के साथ। शुक्रिया, जय हिंद।